जय मसीह की प्रिय भाई और बहनों, स्वागत करता हूं आप सभी का त्रिज्ञा परमेश्वर प्रभु यीशु के पवित्र नाम में। प्रिय भाई और बहनों, आज हम सीखेंगे क्या लाश को जलाना चाहिए। एक व्यक्ति जब मर गया उसको जलाना चाहिए या गाड़ देना चाहिए, इस विषय में हम पूरी तरह से बाइबल से सीखेंगे। हम सीखेंगे लाश को जलाने के बारे में बाइबल क्या सिखाती है, इसकी सच्चाई को बाइबल से हम सीखने की कोशिश करेंगे। शास्त्र का जवाब, लाश को जलाने के बारे में बाइबल साफ तौर से कोई निर्देश नहीं दिया गया है। मरे हुओं को दफनाने और जलाने के बारे में बाइबल में कोई आज्ञा नहीं दी गई है। पवित्र शास्त्र बाइबल में मरे हुओं को दफना दिया जाए या जला दिया जाए, इस तरीके का कोई व्यवस्था नहीं बनाया गया है, कोई विशेष प्रकार की आज्ञा नहीं दी गई है। तो फिर हम कैसे ये निर्णय ले सकते हैं कि लाश को जलाया जाए या फिर गाड़ा जाए? आइए हम देखते हैं बाइबल से। बाइबल में लिखा है कि परमेश्वर के कुछ वफादार सेवकों ने अपने अजीजों की लाश को दफनाया था। मिसाल के लिए अब्राहम ने अपनी पत्नी सारा की मौत पर उसे दफनाने के लिए जगह पर लाने के लिए काफ़ी मेहनत की। अब्राहम जो है अपनी पत्नी सारा की जब उसकी मृत्यु हो गई तो उसको दफनाने के लिए वो जगह खोजा और काफ़ी मेहनत करना पड़ा उसको जगह पाने के लिए। और इस वचन को आप देख सकते हैं उत्पत्ति तेईस अध्याय के एक वचन से बीस वचन तक, उत्पत्ति उनचास अध्याय के उनतीस से बत्तीस वचन तक। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अब्राहम ने कितना परिश्रम किया अपनी पत्नी को दफनाने के लिए। बाइबल में यह भी लिखा है कुछ वफादार सेवकों ने मरे हुए की लाश को जला दी। बाइबल में यही सिर्फ नहीं है कि परमेश्वर के सेवकों ने सिर्फ लाश को गाड़ा, बल्कि यहाँ तक भी लिखा है कि परमेश्वर के सेवकों ने लाश को जलाया भी था। मिसाल के लिए जब इजराइल के राजा साउल और उसके तीन बेटे युद्ध में मारे गए तो उसकी लाशें दुश्मन के इलाके में रह गई थी और उन लाशों का अपमान किया गया। जब यह बात कुछ वफादार इजराइल के सेवकों को मिला तो उसने साउल और उसके बेटों की लाश को जलाया और बचे हुए अवशेष को दफना दिया। एक शमूएल इकतीस अध्याय आठ वचन के तेरह वचन में बाइबल बताती है कि उन आदमियों ने लाशों को जलाकर और अवशेषों को दफनाकर कोई भी पाप नहीं किया, यानी कि कोई भी गलत उन्होंने नहीं किया। दो शमूएल दो के चार और छः वचन में लाश को जलाने के बारे में बहुत सारी गलत धारणाएं हैं। ये भाई और बहनों, लाश को जलाने के विषय में बहुत सारी गलत धारणाएं हैं जो लोगों के दिमाग में बसी हुई है कि हम लाश को जलाएंगे तो हमें हानि होगी, नुकसान होगा। वो क्या गलत धारणा है? लाश जलाने से शरीर का अपमान होता है। लोग ये सोचते हैं कि अगर हम लाश को जला दिए तो शरीर का अपमान होता है, और ये गलत बात है, ये गलत धारणा है। सच्चाई क्या है? बाइबल बताती है सच्चाई कि जब इंसान मर जाता है तो वो मिट्टी में मिल जाता है, यानी वो मिट्टी से बना है और मिट्टी में मिल जाएगा, ऐसा बाइबल उत्पत्ति तीन अध्याय की उन्नीस वचन में लिखा है। जब एक लाश सड़ जाती है तो वो मिट्टी में मिल जाती है। आप लाश को दफना भी देंगे यानी वो सड़ जाएगी और सड़ने के बाद भी वो मिट्टी में मिल जाएगी।
लाश को जलाने पर भी वही होता है, क्योंकि शरीर राख बन जाता है। फर्क इतना कि जलाने से लाश जल्दी मिट्टी में मिल जाता है। प्रिय भाई और बहनों, बाइबल में लिखा है कि तब मिट्टी मिट्टी में मिल जाएगी और आत्मा परमेश्वर के पास लौट जाएगी। प्रिय भाई और बहनों, अगर आप लाश को गाड़ते हैं तो वो सड़ेगा, उसके बाद मिट्टी में मिलेगा, और लाश को जला देते हैं तो वो जलने के बाद बहुत जल्दी ही मिट्टी में मिल जाती है। अब इसमें गलत धारणा क्या है? बाइबल के ज़माने में सिर्फ उन लोगों की लाशें जलाई जाती थी जिनसे परमेश्वर खुश नहीं था। अगर बहुत सारे लोगों से आप बातचीत करेंगे तो लोग ये बताएंगे कि बाइबल के ज़माने में जब बाइबल के कैरेक्टर्स लोग काम कर रहे थे, यानी जब ये बाइबल का ज़माना था, तो उन दिनों में उन लोगों की लाशें जलाई गई जिनसे परमेश्वर खुश नहीं रहता था, ऐसा लोग कहते हैं। ये एक गलत धारणा है। सही धारणा क्या है, सच्चाई क्या है? चाहे एक इंसान लाश, चाहे एक इंसान की लाश जला दी जाए या दफना दी जाए, चाहे उसकी लाश को समुद्र में डुबा दी जाए या जंगली जानवर उसको खा जाए, परमेश्वर को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। प्रकाशित वाक्य बीस तेरह। वह सर्वशक्तिमान है, इसलिए वो बड़ी आसानी से उस इंसान के लिए नया शरीर तैयार कर सकता है। बहुत लोग ये सोचते हैं कि लाश को अगर जला दिया जाएगा तो पुनरुत्थान के समय परमेश्वर उसे जीवित नहीं कर पाएगा। प्रिय भाई और बहनों, ये गलत धारणा है। परमेश्वर एक नया शरीर देगा। आप लाश को गाड़ देंगे फिर भी वो मिट्टी में मिल जाएगा, लाश को जलाएंगे फिर भी वो मिट्टी में मिल जाएगा। और बहुत लोगों के, मसीहों के मन में ये गलत धारणा बैठा हुआ है कि लाश को सिर्फ और सिर्फ गाड़ना चाहिए। प्रिय भाई और बहनों, आप लाश को गाड़ भी सकते हैं, जला भी सकते हैं। और यहाँ पे कुछ और बातें हैं जो मैं आपको बताऊंगा। लाश को जलाने या दफना देने का इसका फैसला कैसे करें? क्या कोई और बाइबल्स के वर्ड है, क्या बाइबल में कुछ और इसकी शिक्षाएं दी गई है कि हम कैसे फैसला करें कि लाश को गाड़ा जाए या दफनाया जाए? तो प्रिय भाई और बहनों, और भी वचन को हम देखेंगे। एक इंसान की लाश को जलाए दे या दफना दे, इसका फैसला करते समय इन बातों को ध्यान में रखना चाहिए। वो बातें क्या हैं? एक इंसान क्या चाहता था? जब एक इंसान जीता है उस समय वो क्या चाहता था? बाइबल में कुछ ऐसे लोगों के बारे में बताया गया है जिन्होंने जीते जी अपने परिवार के लोगों को बताया था कि उनकी मौत होने पर उनकी लाश के साथ क्या किया जाए, और उनके परिवार के लोगों ने उनकी इच्छा पूरी की। उत्पत्ति पचास अध्याय के चार वचन में और पाँच वचन में, निर्गमन की पुस्तक तेरह अध्याय उन्नीस वचन में कि जीते जी लोगों ने बताया कि मेरे लाश के साथ क्या किया जाए और क्या कैसे निर्णय ले सकते हैं इन बातों का। अपने इलाके के दस्तूर, एक इलाके का क्या दस्तूर है, उस दस्तूर को हमें फॉलो करते हुए ये निर्णय लेना है कि लाश को जलाना है या फिर गाड़ना है। अब हम देखेंगे एक इलाके के दस्तूर भी कई बार मायने रखते हैं। यूहन्ना उन्नीस चौदह मिसाल के लिए बाइबल के ज़माने में लाश को दफनाया, दफनाना एक आम दस्तूर था। जब बाइबल लिखी गई थी उस समय में लाश को दफनाना एक दस्तूर था, एक नियम था, वो एक दस्तूर था, एक ट्रेडिशन था।
उसी तरह आज एक व्यक्ति चाहे तो अपनी अजीज की लाश उसी तरह दफनाने का फैसला कर सकता है जैसे इलाके में किया जाता है, बशर्ते वहाँ का दस्तूर बाइबल के सिद्धांत के खिलाफ नहीं होना चाहिए। उत्पत्ति उनचास इकतीस देख लीजिएगा, एक सामुएल अट्ठाईस तीन देख लीजिएगा। और हम कैसे सुनिश्चित कर सकते हैं कि लाश को गाड़े या दफनाएं? कानून की क्या मांग है, कानून के हिसाब से हमें देखना है। बाइबल हमें बढ़ावा देती है कि हम सरकारी अधिकारियों की आज्ञा को मानें। रोमियो तेरह एक। कुछ इलाकों में अधिकारियों ने इस बात, इस बारे में कानून बनाया है कि लाशों के साथ क्या किया जाना चाहिए। मिसाल के लिए कुछ अधिकारियों ने कानून बनाया है कि लाशों को जलाने के बाद राख को फैला जगह पर ही फेंकना चाहिए। प्रिय भाई और बहनों, कई इलाके में ये, अ, कानून बनाया गया है कि आप लाश को जलाइए और उसको एक, अ, जगह दिया है फेंकने के लिए कि आप इस जगह पे उस राख को, बचे हुए राख को फेंक सकते हैं। अब ये डिसीजन हम कुछ भावना के हिसाब से भी लेते हैं। लोगों की भावनाएं, बाइबल हमें सलाह देती है कि हमें दूसरों की भावना का लिहाज करना चाहिए। तो प्रिय भाई और बहनों, लोगों की भावनाएं भी इसमें देखी जाती हैं। बाइबल हमें सलाह देती है कि हमें दूसरी की भावनाओं का लिहाज करना चाहिए। फिलिप्पियों दो चार में एक व्यक्ति की लाश के साथ क्या किया जाए इसका फैसला करते समय हम इन बातों को ध्यान में रख सकते हैं। उस व्यक्ति के परिवार के लोगों की लाश को दफनाने या जलाने के बारे में क्या सोचते हैं, इन दस्तूरों के बारे में इलाके के लोग क्या सोचते हैं। अब आपको इस विषय में भी डिसीजन लेना होगा कि आपके इलाके में, आपके गांव में, आपके शहर में क्या दस्तूर है लाश को जलाने की या फिर गाड़ने की। तो प्रिय भाई और बहनों, हमने कई पॉइंट को देखा। पॉइंट नंबर फर्स्ट हमने देखा कि एक इंसान क्या चाहता है, जीते जी एक इंसान क्या चाहता था। कई लोग बता के जाते हैं कि हमें गाड़ना है या जलाना है, उस हिसाब से भी आप निर्णय ले सकते हैं कि हमें गाड़ना चाहिए या जलाना चाहिए। और अपने इलाके के दस्तूर के साथ, आपके किस गांव में है, किस शहर में है, किस देश में है, वहाँ का दस्तूर नियम क्या है जलाने का या गाड़ने का, तो इस विषय पे भी आप निर्णय ले सकते हैं कि लाश को गाड़ा जाए या दफनाया जाए। और कुछ जगह के कानून होते हैं प्रिय भाई और बहनों, कानून को देखते हुए भी आप निर्णय ले सकते हैं, कानून वहाँ का क्या कहता है, लाश को गाड़ा जाए या दफनाया जाए, तो उस हिसाब से भी निर्णय ले सकते हैं। लोगों की भावनाएं क्या कहती है, फिलिप्पियों दो अध्याय के चार वचन के अनुसार। इन चार पांच पॉइंट्स को हम ध्यान में रखते हुए निर्णय ले सकते हैं कि हमें लाश को गाड़ना है या जलाना है। लेकिन प्रिय भाई और बहनों, हमें गलतफहमी में बिल्कुल नहीं रहना है। आप चाहे लाश को जलाएं चाहे गाड़ दें, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। बहुत सारे लोगों के अंदर गलत धारणा बैठी हुई है कि लाश को जला देंगे तो परमेश्वर उसे जीवित नहीं कर पाएगा। हमारा पर, परमेश्वर सर्वशक्तिमान है। आप लाश को जला दें वो मिट्टी में मिल जाएगा, लाश को गाड़ दें वो मिट्टी में मिल जाएगा, लेकिन हमारा परमेश्वर सर्वशक्तिमान है, वो पुनरुत्थान के समय हमें और सबको जीवित करेगा न्याय के लिए। तो प्रिय भाई और बहनों, मुझे उम्मीद है इस वीडियो से आपको काफ़ी मदद मिली है। प्रभु आपको आशीष दे। हम अगले वीडियो में मिलेंगे एक नए विषय के साथ। वो विषय क्या होगा मैं आपको बता देता हूँ। क्या पवित्र शास्त्र तलाक लेने की इजाज़त देता है या नहीं देता है?
अगर पवित्र शास्त्र तलाक लेने की इजाज़त देता है तो उसमें क्या शर्तें हैं, अगर नहीं देता तो क्यों नहीं देता, इन विषय में हम सीखेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लें। यदि फेसबुक पे देख रहे हैं ये वीडियो तो फेसबुक पेज को लाइक कर लें। हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय मसीह की। आप अपना ख्याल रखें।